पुतरा हम देटा हैंगे अठीदा हैंगा हमारे जिन्दा जैट रुपया लाइन वर रहा आपका कॉल पर है लाइन पर बने रहें या कुछ सेट बाथ कोचिछ करें या कॉल इस ओन खूल प्लीज से ओन लाइन और कॉल बाथ लेटर आपका कॉल फोल पर है रुपया लाइन वर रहा आपका कॉल पर है लाइन पर बने रहा कुल बाहे करम हम से खूल ताने दें तर हर दम करें धूरू तुरू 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 द्यीग नहीं ता रहा है नहीं था रहा है कोई वहावडा है नहीं ताने अच्छक रहा है अमिर कैसे हैं अला कुली हाल तुमारे बुखार है नहीं से हैं ला अदरी वन मिनेट जरा एक मिनेट या शूर आज़दारे हरम अपना कॉट खोल्ड बर्ठे बिलाएं लाइन लाइन लाहा अपना कॉट पे लग गया गया लाइन लाइन ले ले लो हामेर अधी जी मैं राहिल खान बोलाओं लक्नव ते सुनी हन्फी वर इल्वी और राहिल खान एड्वकेटाफ करते हैं जी जी बिल्वकों की दुआ हैं वल्यों का साया है शुक्र है उस खुदा अरब तबारिक पताला का जिसमें वहाबी देवबंदी खारजी शिया नुसहरी नहीं सुनी हन्फी वर इल्वी बनाया है माशाला अल्ला तरह आपके मन को ऐसे खुश करता रहे अगर आपके मन के अंदर महबत रसूल हो तो आपको अरे क्यों महबत रसूल क्यों नहीं होगी दो हमारे अंदर नहीं हमने यह बिगर अल्ला के नदी के क्या है बेशब बिल्कुल सही का आप में कौन बो लासाथ में है इसकारी साब भी है ऐलो शालम बाई अनो ढहरे ने से बीद में हमानद ऐसरा कि अगके है जनाल में जनव घनाव आमर सहब जी फर्मयों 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 जी दर असल हमको यह पता चला था कि आप दिवबंदी मतलब के तालूख रखते हैं तो अच्छा सब्सक्रिक्ट पर मश्यालब अधर और तर ऑसल हमें अधर किसी नहें बता था आप देखिछ ने जांगे तो हमने सोचा था एक सवाल करेंग कि तेहजीर नहीं है तो बहुत हमारे पास नहीं है जनाब इस नहीं है अधिन में आपको बताओं जी बताईए तो अगर विजी ही रहता हूं लेकिन मुझे आपकी कॉल इसकी उठाने पड़ी बहुत अच्छा लगा बात करके आप से माशा लाओ बहुत माशा बहुत खलूस से आप बात करने हैं वाकई काबिल तारीफ है अगर हर कोई ऐसे ही बात करने लगे तो मसले मसाईली खतम हो जाए लगा लिए अर्जींबर आप ने जी अब आप फरमाई ने जी दरहसल हमें यह पूछना था अब आप लिए 2000 इवी में तो यह समझत है नि कि यह थ पता है Solar अचा है मुख्वक्त की मननले कहा ना आंगर साथ तक से रहें। साथ तक से रहें। नहीं कोगा कि आप दियोबंदी हैं ही नहीं। मैंने दियोबंदीओं की किसी किताब में पढ़ा था कि तक्वियतु एमान को रखना जो है वो आई इसलाम है। अपने घर में रखना तक्वियत अलिमान को एन इसलाम तो मैंने ये मतलब ये सवाल था कि इतनी खबासत भरी किताब को अजरत जी कौन सी बुत में लिखा था हमने नहीं पढ़ा तक जी जी इजाओ अलिमत मैंने लिखिये अच्छा इजाओ लख नाम है किताब का मुसन्निफ हैसके मौलवी इसमाईल देलवी अच्छा आपने ये किताब तो इंशाला जरूर पढ़ी होगी अच्छा कुछ में है अजरत के उस किताब को रखना ऐसा है जी जी ये भी एक बिद्धत हो गई जी ये भी एक बिद्धत हो गई जी अच्छा उससे बड़ी एक इबारत है मौलवी मौम्मत कासिम सहब नानोतुई की जो बानी देवबंध है तो वो अपनी किताब तहजिरुन नास में लिखते हैं मतुबाय दारूल अशाद कराची से छपी है जी अच्छा एक मौलवी इसमाइल देलवी की किताब और है उसका नाम है यक रोजी इसके भी मसंडिव जो हैं इसमाइल देलवी सहाब है मतुबाय फारूगी सभ़ा नंबर 144 पे withारत लिखते है कि हुजूर अलिह अलिह सलम की मिसाल और नजीर मुम्किन है और इसी तरह से बरहाइने कातिया है जिसमें मौलवी खलील इहमद अमबेट्वी सहाब है और तक्वियत अलिमान में भी लिखी है ये अबारत जो इसमाइल बेहलवीज के मुसन्ने पर उसमें लिखाया कि हुजूर अलेहसलाम को भाई कहना जायज है क्योंकि आप भी इंसान है देखो अपना आपको बताओं जी पर हम जाएंगे हमें तो पूचा नहीं लिए देवन दी हैं यां अचा इनसान की जो इनस सलय पात्वने नमाज में कि अरध मुध्मून के लिए च्रह का इंसान की नमाज हर इंसान पर घर मर्द और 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 हुए तर हर अजड़ दो यहां जहां से आपको नंबर मतलब करने के लिए गलत होता है जहां से आपको नंबर जहां से नंबर आपको मतलब वसाहिल हुआ है जी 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 आपको यहां की जाम मजजित का इमाम हो जाए जी उमर में तकरीबना थारा साले जादा जी जी बट लेकिन आवाज इन लोगों को थोड़ी पासा जाए जी जी तो मैं उनसे मिलने जायाता है जी अब वो इनके एक न जी है जी घट अब जांजी है जी और एक है जारोगा जाब जाब जी और एक है इनके डटेड़ी जे से मैं आपको नमबर दिया जी अब यह बोनने लगए आप नहीं जेश्व के मसजित की ही आपको पर में जोलीगाती है जी तो आप इनको मिनने की जाए जी भावाण जा वहां पर जमा हो गई है तो वहां पर बहुत कारे लोग शेटे हो गए जी किकर मने मस्ज़िद जादा भार निकलता है यू कुछ लोग देखने भी आघे अच्छा च्छा जादा बहुत के अंदर ही रेता हुआ है वहां बहुत सारी बीड लगी अब वो पूष आप उनसे ने की वह यो जी ने का हमारे बड़े हैं घर सारे मानते सां जी घर सा मां जी जी तो बोलते हैं आप बरेल्बी किने यह मैंने के यह लगा लगा रखा है कि लोगों ने उल्हें कि चुछा रभाए तो उन्हों रहे बात रख दी कि आविस गंडे बना ते हैं आच्छा सब्सक्रावाय मितलब, किसी किंगर के काम करने लगे, उनकी बसे जेट थेट करके दमाइा जैने लगे मतलब अश魔 होने की यहसा मिलागे ज्लीच यह की लिगा कि और वो मतलब नहीं कोई हैं लग जो पड़े हुए हैं नहीं नहीं डॉक्तर हैं नहीं जब्रक्राइब कर दिए कर कर के दाओ कि दुए पर एंच जलिए जिए तो मैं आप मानते के हां में मानता हूं पिर दवाबी लेता है जह आप इस इस तरी कि आप दो तो अपके सीर साथ जो माहा रहते मजार पे, तो वह उलमाओं के मतलब जैसी सौववत इंचान को मिलती है, इसी तरीकी तरफ धरिए रहता है हो, अब वह उलमाओं के सौववत भी उनोंने, वुनमाओं के साथ रहे होंगे, विछ आरे में ताविज गंडे भी बनाना ची अब जतना जानते हैं और उतना ही करो जानते वंदे को थैनियों मतलब बैस वाजी कर दो शिगुदू करो जी जी वहां वेठे थी इनके अब्डू जिननों आपको मेंबर दिया है जी वह बुने लेगे हाँ यह बात ठीक है अब अब अनुग को अमर होगी मतलब अब यह ता स्टी अधरम को अनुग मतलब अवान केया है जाजु आता है अब जाही हएज नहीं है अब मतलब वहां पर लोगों ने शूर मचा दिया इस प्रधान साब की बोलती बंद हो गी अच्छा सबस्क्राइब तो आता डिया प्रधान साओ की बोलती बंद हो पांगद्स में वहां पर इस फ़स्क पढमने जो अख रहा हैं। कुरान की जो आदाद होते हैं जी नंबराथ लिखके डालते हैं वो ताविज जाएज है जी उनों ये भी बता रहा है जी बाद में करो मतलब कुछ ऐसी बात है कहने लेगे जिनकी ना सर ना पर अब जो पनी हो जानने लेगे मेरे अभू ये से घ्रिजबर के मैं लेगा आप अजय को मन मतलक हैं दो का कि कि लोड़ आखम वे जो जो बताइए आप क्या है को हमारे सो कुछ होगो के मैं अब बोलते हैं कमझे यह बताब बढ़ दो आप भूए कर वर्चेः को थे ऐसी साल होती है, उर्दी के पार्ची किताब रजती हो ते इंक पार्ची छीख जाता है, उसमेद निया रजेता है तो पार्ची में बने से लिद पड़ाते है। तो वहां पर यह उदम मचा दिया लोगोंने इत्राव मजदिस की दो इमाम साहिए उनकी बोल फिवन जर दिए उपर वो और वो अस्जेक्शन उत्वाया हो जी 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 अब मैं कुछ इस पर बोलना चाहूंगा इजाज़ते जी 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 तो तिरमजी शरीफ जिल नंबर दो सफ़ा नंबर 972 में एक हदीस नकल आती है जिसमें हुदूर करीम अब इशाथ फर्माते हैं कि जब कोई तुम्मे से नींद में चौक पड़े तो कहे कि मैं अल्ला की पना चाहता हूं बरी बातों से उसके घजब से और अजाब से और उसके बंदों के फसाद से और वस्वसों से शैतान के और उससे के वो हमारे पास आएं तो वो खुआब उसे जरार ना करेगा अब्दुल्ला बिल अमर रदी अल्ला नो सिखाते थे कि उसको जो बालिग होता था उनकी ऑलाद से और जो ना बालिग होता था उसके गले में लटका देते थे तिर्मजी शरीप जिल नमबर दो सफा नमबर नौसो पहटा था तिर्मजी की अहदीश के तहरत हज़त मुल्ला अलिकारी लिखते हैं जिन ताविजात में अल्ला के अमा हो उनको लटकाने के लिए हदीश असल है और यह उन्हों नकल फरमाईए मिलकाच शरा मिसकाथ जिल इमाम मालिक ने कहा जब ताविज लटकाने से ये इरादा ना हो कि इससे नजर नहीं लगेगी या कोई बीमारी नहीं होगी जो ताविज गले में लटकाना जायज है किसी भी तंदरुस आदमी के गले में ताविज लटकाना जायज है और किसी मुसीबत के नाजिल होने के बात गले में तावीज लटकाना जायज है जबके इस तावीज में अल्ला ताला के अस्मा लिखे हो और इस तवक्व पर तावीज लटकाया जाए कि इससे मुसीबत टल जाएगी और शिफा हासिल होगी अलतमीद अबन बादलबार जिल्द नंबर 17 इमाम इबन हजर रदियल्ला ताला अनू आप फर्माते हैं कि हजद इमाम इबन हजर रखिलानी लिखते हैं कि वो तावीज जिसमें गुरान और जिक्र अल्ला और अल्फाज हो लग और कर ये का अल्फाज हो उनके इस्तेमाल में कोई हर्ज नहीं है क्योंकि कि वो तबर्रक के मानिन हैं और उन तावीज में अल्ला का नाम और जिक्र होता है उसके बाद इसी तरह से हजद इमाम बगवी लिखते हैं कि सईद बिन मुसायद से सवाल पूछा गया कि और और चोटे बच्चों के गले में ऐसा तावीज दटकाना जिनमें कुरान मजीद लिखा हो तो इसका क्या हुकम है तो हजद सईद बिन रदियल्ला पूछा उनों ने रिशाद फरमाया मुसायद ने रदियल्ला पूछा उन्चाद फरमाया कि जब तावीज चमले में बंदा हुआ हो या लोहे की डिबिया में हो तो कोई हर्ज नहीं शरा उस्सुना जिल नमबर 12 सफ़ा नमबर 158 और हज़त इमाम शामी के नज़्दी भी तावीज पहनना जाएज है रद्दल मुहतार जिल नमबर 9 सफ़ा नमबर 523 में हज़त इमाम शामी लिखते हैं के लोगों के अमल यानि लोगों के आमाल के जो तावीज होते हैं के जवाज पर हैं के जब जूभी ये हैज यानि के नापाकी की हालत के बजू पर तावीज बंदा हुआ हो और वो किसी चीज में लिपता हुआ हो तो कोई हर्ज नहीं अमने एक आड़ियो सुनी, एक गहरमकलिट था उसकी एक आड़ियो सुनी, मुझे कि सी ने बेजी थी, उसमें वो कहने लगा शुन रहा हैं। जी वो गैर मुखलिद जो था तावीज को हराम करार देने के लिए उसने एक अपने घर का वाक्या बताया उसका नाम अफू टटी खोर है गैर मुखलिद है जाहिल है तो वो कहने लगा कि एक बार मैं अपने भाई के घर पहुचा तो मैंने देखा कि मेरी भदीजी के तावी बचा पाएगा तुमको कैसे बचाएगा उसने दलील दी तो इसी तरह से जैसे इस तरह से दवा होती है अब जैसे मान लीजे कोई लाइफ सेविंग ड्रग है सॉर्वीटरेट है किसी का हरेड़ा एक आता है तो उसको फूरी तोर पे सॉर्वीटरेट दी जाती है अब एक जाहिल गैर मुकलिद है वो इसी तरह के सवाल जबाब करके लोगों को बेवाकूफ बनाता है और जिन ताविजात के बारे में मैं आपको जो गैर मुकलिद होते हैं मैं उनकी भी अकाबिरों से ये साबित करूंगा कि वो भी ताविज पहनने के काहल थे फतावा सनाया में जिल नमबर दो में सफ़ा नमबर 349 में लिखा है कि सना उल्ला अमरित सरी जो गैर मुकलिद वहाबी था वो मसला ताविज में इसक्तिलाफ है राइज ये है कि आयत या कलिमात सहीया दौईया जो साबित हो उनका ताविज बनाना जायज है हिंदू हुया मुसल्मान सह चायज है ताविज पहंता था तारीक अबने कसीर में जिल नमबर 14 सफ़ा नमबर 169 में जाए जी बेशक्श थाए है बेशक्त सहीया बेशक्त सहीया है प्यादेन आशकर क्या में बबताओ ओ को कारवन होता है कारवन लिए जी जी इसके लिए हम आपको एक इसका भी एक्जाम्पल छोटा सा दे दें अब अल्ला ताला ने मुरुगा खाना जाइज लिखा है और भैंस खाना हम खा सकते हैं भैंस भी हराम नहीं हलाल है हमारे इनलती अब आपने देखा होगा कि चाइना वाले जो हैं वो नकली गोश बना के हमें पता नहीं जब तक कि वो नकली है या असली हमारे लिए जाइज है और अगर हमको पता हो जाए कि नकली है तो हमारे लिए वो ना जाइज हो जाएगा हम नहीं कहाएंगे हमें पता चलेगा नुक्सान करता है तो ये तो इनसान के ओपर दारोमदार है कि वो किस ऐसे इ जापता कर रहा है जिस पॉर एंग्जामपल जी अब अगर कोई इनसान जो है वो यह कहे कि मैं हाफिज रुरान हूं अब मशूर हो गया उसके महले में जहां रहता है कि भाई यह हाफिज रुरान है अब हमने अपने बच्चे को भेजा पढ़ने के लिए कि बहुत को सीख ज जाता है बहुत उपरी दरजे पर किया जाता है और यहां तक कि कई मैंने तो देवबन मसलक के लोगों को देखा है कि वो भी तावीज लेने आते हैं अब ऐसा है जी अब कोई भी हो जी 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 बेशक आदाद में ही लिखे हुए होते लेकिन मैंने आपको जो खे तावीज तो अलग मसला हो गया मसला यह था कि जैसे भी आपने कहा कि आप मुसल्मान हैं और देवबन्दी बरेलवी से कोई मतलब इतना वो नहीं है है ना मतलब आप आपका अकीदा मुभम मुझे लग रहा है या आप मुझबबबब तरीके से बात कर रहे हैं नहीं मैं तो देखो ऐसा हुदा हम तो भाईया इनामत करते हैं जी अब हर तरीवी ते लोग रहे हैं जी उस दिन से फरच भी पला भॉष उस दिन से लोग कुछ लोग नमाज नहीं पढ़ने आते हैं मेरी पीछी जी तो यहां जो इस दम परीके से उपरेली खारादी कोई खायने के मुझे जी तो इनो सारे मेरे पास नमाज परने आने लिए लिए लोग कुछ आप पी जी बढ़ता है जब में से जी शायला है जैसे जायज है बहीं जी बे शक जाइज है इस वजह से कर रहा हूं जाइज है इस वजह से कर रहा हूं जाइज है इस लिए पढ़ूँ आप अबी अबी मैं आपको बता हूं अभी मेरे साल से आठ दिन भी नहीं होगे मेरे पास रात को फ़ प्रेशु को किसी से बात कर रा था तो कोई दियो बंदी था तो वहाँ पे एक पोस्ट लगायता है कैस जिसमें दम है तो मुझे से मुझे मुनाजरा कर ले बूस्ट qualcरों तो मैंने कापना नबर तो मैंने उसे खुद अपना नंबर दे लिया मेरे पास दो मिनिट के बाद कॉल उसकी आती है, मैं कॉल रिसीव करता हूँ और जैसे ही रिसीव करता हूँ तो उस पे सुनाई देता है कि आपकी कॉल होल पे है, वो कॉन्फरेंस पे उसने किसी पुलिस इंस्पेक्टर को SI को लाइन पे ले लिया, और वो नौन मुसलिम था, और वो जो है उनके कई दुश्मन होते हैं, तो उससब जेल में होते हैं, तो हमने का ये धंकी, ये कानून, ये उनको सिखाना जिनको कानून न पढ़ा होई जो जाहिल जपड़ गाउद हात में रहते हैं, जी, तो वो हमको बता रहा है किस तरह की बातें करना और लिसीद, बताए नहीं कर रहे हो तुम एक SI को लाइन पे ले रहे हो मेरे पास उस लड़कें का नंबर है जिसने मुझे कॉल करी थी जो देवबंदी था मैंने उसको दोबारा कई मरतबा कॉल करी पर मेरी कॉल जो है उसने ब्लॉक पे लगा दी है तो ये सब मसले चल ले है बेराल क्या नाम आपका आमिर आमिर भाई आमिर भाई मैं आपसे गुजारिश ये करूँगा कि आप बहुत सुल्जे हुए इंसान है माशालला से और बहुत आपने महबत से बात करी बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके बस आप कहीं पर लाइन जो है वो दाएबाए जा रही है तो उसको ना जाने दीजेगा दाएबाए वहीं रोके रहीएगा मेरे प्यारे भाई हमारी आपसे कोई ना विश्यदारी है ना दुश्मनी है ऐसा था हमारे यहां पर एक बन्नेर शरीफ है जी बन्नेर शरीफ है बन्नेर शरीफ जी अब भाईया हम वागए प्रोग्राम के लिए जी बन्नेर शरीफ जो है वहाँ पर बन्नेर शरीफ आप समझ गया हूँए जी समझ गया हूँए जी जी मेरा कुछ कलाम थोड़ा किस अंदाज में था जो पड़ी लिखे हैं इस लिए यहां से तालोग रखते हैं जी जी जादा गुष़े हो इसलोग वहां तो समझ कर रखते हैं पर बैसे लोग हैं जो महाँ पर लड़कियां इतनी थी वहाँ जड़कियां पर आदर जाता हूं तो तो 3-3-3-3 लड़कियों उनी और लड़के कम जी अजर गद दर्गर मैंने कलाम सुरू किया था न तो मैं वहाँ गया जी यहां के लोगोंने कुछ अभ्दिक्षिन मतलक तो इस बात तोटा है आप वहां के जए जिए अशार सनने किया था क्या होगा तो लोग इसकी चामाद होगा मतलब को लोग दिखिर होता हुआ जी वहां पर लड़कियां पर इस तो तब से पहले तो मैंने एक जन से जाके नहीं कहा है मैंने सलाम उना सिया से लिए कलाम दे खुड किये देते हैं अंदा नहीं जाबाना जी माशाला आदल में तुझे रख लोग जाना माशाला तो लड़कियों की तो निगाहें थी न हो मतलब इस रिखिर की तरफ मतलब वो कुछ अलैक्स मज़री थी जी जी ये चाप पढ़गाया कर थी आ रहें आरें आरें लोग बैसे मतलब उलमा एक नम बैटी तो बोजह हुरे थी जी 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 तो बाद में यह वाली बात तहीं तो मैंने यहाँ पर लड़कियों काना जी बेशर्ट मैंने का इस पीज़ का इरम तो मेरे पास नहीं है मैंने पर पहली बगया हूं उलमा लोग आप से मना बां करते इसुत नियुक्त जो मेले किति किसी इना स्वाण उट नहीं है कुछी मुझे करें पालिधि किसी सिने मुझे बहुते हैं इतर बहुते हैं तिकी अब इचान के अधिश्चन के अन्र जानने मर फीर क्टीफ हों इस सबस्टे कम एक सब्सक्र पर पर जिए प्रखुटेने तो माशाला एक बार एक दफ़ा की बात है मैं मस्जिद में गया तो वहां पर मैंने देखा कि एक सहाब बैठे जो थे उनकी उमर होगी गरीब पचास साल वो वुजू कर रहे थे तो मैंने देखा कि वो पानी जो ले रहे थे हाथ धोने के लिए तो वो पूरा हाथ का उनका रोया भी मेरे ख्याल से पचास परसंद रोया वो भी भीग नहीं रहा था तो मैंने उनको जब वजू कर लिया तो मैंने का हज़रत के गुस्ताकी माफ आप उससे बढ़े हैं लेक जी तो यह उनका अमल है यह उनका अमल है उनकी जहालत है इंशालला अल्ला उनको अपले सलीम बता करें कर दो करमरी जेख कर लिखितला में में तब करमानी जेख वह समझाता है जी करण के आपको बिंदा स्ट्शनकर अब है मुझे आप इनकर ईजर दिनकल में यह उनकर उपने अजा ginger बेशक। तोने का वो पहने गोड़े मेना सोना सो मजड़कों कर राम हैं जी पहली वाद की खान चिर्वान अभी मोना बेशक। मैं जी चीज़ता हो और को कि यह अब बोले जी अरे बश्तु दोगा यहां क्या क्या बोलते जाते हैं आख कुछे बन से बश्तु दोगो यह ज़त उस सुना ही मुझे उन्हों में जी तो में अच जोड़ रहा है कि मेरे हक्ता कायमत बाले मेरे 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 खांसा आपके अजी नहीं नहीं पड़ी इसलाम में कुछ जबर्दस्ती है ही नहीं जी कायरे साथ दिल्कुल अधु उतार दूँगा इसको मैं जी जी अब्दुल्ला बात करेंगे बहुत असलाला बात करके इंशालला फिर बात करेंगे आपसे जी आपके असलाम झाल